Hare Krishna Hare Krishna.
नमस्ते जी, नमस्ते, welcome to Courtroom. तो आज डिस्कस करते हैं Sajjan Singh vs State of Rajasthan, 1964 का केस है। इससे पहले हमने डिस्कस करा था शंकरी प्रसाद सिंह दियो, जिसमें फर्स्ट अमेंडमेंट चैलेंज हुई थी। यहाँ पे 17वीं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चैलेंज हो रही है और ये केस लॉ है, जड़ है जिसने इवेंचुअली पैदा करा केशवानंद भारती के केस लॉ को। कैसे जड़ है सब कुछ देखते हैं, लेकिन अगर आपने पहले शंकरी प्रसाद के ऊपर डिस्कशन नहीं देखी हुई और उस केस लॉ को नहीं समझा तो मेरा आवेदन है कि आप उसको आप ज़रूर देखिए और फिर आप इस पे आ सकते हैं शंकरी ये सज्जन सिंह पे, ठीक है जी। तो इसमें चैलेंज हुई 17वीं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट और शंकरी प्रसाद सिंह से काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता केस है, लेकिन आर्ग्यूमेंट जो प्रस्तुत किए गए थे थोड़े डिफरेंट स्टाइल से करे गए थे। तो हमारे जो वकील बाबू उस टाइम रहे होंगे उन्हें समझ में आ गया कि अच्छा वो वाली दाल तो गली नहीं, चलो इस बात को इस तरीके से प्रस्तुत करते हैं, क्या पता जज साहब मान जाए। तो ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वेरी सिमिलर अटेम्प्ट है, लेकिन दूसरे तरीके, मतलब शराब वही है लेकिन बॉटल बदल दी गई। जैसे कहते हैं ना old wine in a new bottle. अब वो ओल्ड वाइन कौन सी है? शंकरी प्रसाद की। लेकिन यहाँ पे जस्टिस हिदायतुल्ला ने एक अपना डिसेंटिंग ओपिनियन दिया था, जो कि इस लेक्चर के जब तक हम एंड में पहुंचेंगे तब तक मैं आपको बताऊंगा। वहीं से आपकी सारी कहानी गोलकनाथ, केशवानंद भारती, जो इमरजेंसी के दौरान सुप्रीम कोर्ट और सरकार ऑलमोस्ट लॉगर हेड्स पे थे, जिसके चक्कर में मतलब इमरजेंसी में ए एन रे वगैरह, सी जे आई वगैरह बने, ये सारी जड़ की कहानी जो जड़ है सज्जन सिंह है। तो चाहे आप upsc का अटेम्प्ट दे रहे हो, अगर आपने पॉलिटिकल साइंस वैसे ही समझनी हो, या अगर आप LLB भी कर रहे हो, ये केस कार्डिनल इंपॉर्टेंस का है, प्रोवाइडेड that कि आपने शंकरी प्रसाद समझा हो तो ये और बेटर समझ में आ जाएगा। तो चर्चा शुरू करते हैं। 1964 का केस लॉ है, 17वीं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चैलेंज हुई थी, वहां पे पहली कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चैलेंज हुई थी। तो यहाँ पे इन्होंने 44, 44 नई एक्ट हैं, they were placed in the 9 schedule. अब 9 शेड्यूल है क्या चीज़? Originally the constitution of India had 8 schedules, लेकिन पहली अमेंडमेंट 1951 से नौवां शेड्यूल आ गया था। 9 schedule is also known as a technique to bypass judicial review, कि जो एक्ट मैंने उठा के इस नौवें शेड्यूल में पटक दी उसको कोई कोर्ट वोट नहीं देख सकता, चाहे even if it violates your fundamental right. And primarily ये एग्रेरियन रिफॉर्म्स को बचाने के लिए थे। अब एग्रेरियन रिफॉर्म्स को बचाने के लिए हमें टेक्निक क्यों बनानी पड़ी? क्योंकि आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज एफ क्या कह रहा था? कह रहा था कि राइट टू प्रॉपर्टी आपका फंडामेंटल राइट है, जो कि पार्ट 3 में दे रखा है, और आर्टिकल 13 कह रहा है कि सरकार ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगी जो आपके फंडामेंटल राइट्स पे जिस पे भी कोई असर पड़े नेगेटिव तरीके से। अब जो वहां पे वो जो कानून दे रखा है, सारी लड़ाई शंकरी प्रसाद में ये हुई थी, वो जो शब्द जो आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के अंदर लॉ दे रखा है, does it include a constitutional amendment or not, which is given under part 20 article 368। ठीक है जी, अभी तक यही वाली कहानी शंकरी प्रसाद में हमने डिस्कस करी थी, और वहां पे शंकरी प्रसाद सिंह दियो में ये कह दिया गया कि नहीं नहीं भाई साहब, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है वो कानून नहीं है, वो अलग रखो, 13 क्लॉज 2 उस पर नहीं अप्लाई होता। ठीक है जी। अब थर्ड जरा 368 को दोबारा रिविजिट करते हैं कि भैया ये यहाँ पे तमाशा चल क्या रहा है। तो पार्ट 20 है अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का, एक आपका आई थिंक चैप्टर 20 भी of offences relating to marriage and IPC. मेरी आदत है कि मैं दोनों को साथ साथ बोलते रहता हूँ। नाउ आर्टिकल 368, अगर होपफुली मैंने गलत नहीं बोला होगा तो वहाँ पे आर्टिकल 368 कह रहा है जी, अच्छा पूरा पढ़ने की हमें ज़रूरत नहीं है, हमें यहाँ पे, यहाँ पे हमें थोड़ा सा काम करना है जिसके चक्कर में पूरा का पूरा केस लॉ पे का जो आर्ग्यूमेंट टिका हुआ है। Amendment of this constitution may be initiated only by the introduction of a bill for the purpose in either house of parliament. तो लोकसभा राज्यसभा में दोनों में आप अमेंडमेंट का जो बिल है वो आप प्रस्तुत कर सकते हैं, लेकिन अब सारी कहानी है उसको एक्ट बनाने की, तो अब वो एक्ट बनेगी कैसे? सामने लिख रखा है when the bill is passed in each house, दोनों हाउसेज में लोकसभा राज्यसभा में, by majority of the total membership of that house, जो टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स हैं उनकी सिंपल मेजॉरिटी एग्जैक्ट हाफ चाहिए, और एक और मेजॉरिटी चाहिए by majority of not less than two thirds of the members of that house, मतलब सिंपल भी चाहिए यहाँ पे, और फिर दो तिहाई और लेकर आओ of the house present, members of that house present and voting, तो स्पेशल मेजॉरिटी भी चाहिए। अब ये काम तो बहुत ज़्यादा टफ हो गया क्योंकि इतने तो हमारे नेताजी इतनी आसानी से तो एक दूसरे की बातें मानते नहीं। That is why our constitution is both rigid and flexible. उतनी रिजिड नहीं है जितनी यूएस की कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन उतनी फ्लेक्सिबल भी नहीं है जितने यूके वाले अपना काम कर लेते हैं। खैर वहाँ तो इतना लंबा चौड़ा डॉक्यूमेंट एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो यहाँ पे ये दो, बेसिकली दो तरीके की आपकी यहाँ पे एक अमेंडमेंट दे रखी है। अब दूसरा ये कह रहा है जो दूसरे तरीके की अमेंडमेंट 368 के अंदर है, टोटल तीन तरीके की अमेंडमेंट होती है, जिसको एक को तो हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट गिनते ही नहीं, जैसे कोई नया वया स्टेट बनाना वो कहता है सिंपल मेजोरिटी से पास कर दे, भाई 368 का प्रोसीजर मत यूज करिए। 368 में अगर प्रोसीजर यूज करना है तो पहले सिंपल मेजोरिटी चाहिए फिर स्पेशल मेजोरिटी चाहिए। लेकिन अगर कुछ क्रियाक्रम आपने और एडिशन करा तो उसमें फिर स्टेट्स भी आ जाएंगे। स्टेट्स क्यों आ जाएंगे? क्योंकि we are primarily a federal polity. States के साथ कोई भी जो प्रोविजंस के साथ अगर कोई छेड़ाखानी करी आपने तो आपको स्टेट से रजामंदी चाहिए। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, provided that if such amendment seeks to make any change in, इन्होंने बड़े सारे आर्टिकल दे रखे, बट मैं स्पेसिफिकली इस पर पॉइंट करूंगा chapter 5 of part 6, chapter 4 of part 5 is the union judiciary, ये सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात कर रहा है। Chapter 5 of part 6 high courts के बारे में बात कर रहे हैं। तो कह रहा है अगर आपने हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, कोई प्रेसिडेंट, आपने ये सब कुछ यहाँ पे आपने कुछ चेंज करना चाहा, कोई कुछ अमेंडमेंट करनी चाहिए, तो आप स्टेट से भी रजामंदी लेंगे। और स्टेट से कैसे रजामंदी लेंगे? स्टेट्स इसको रेटिफाई करेंगे by not less than one half of the states by resolutions to that effect passed by those legislatures. ठीक है जी। अब सज्जन सिंह के अंदर ये कह रहे हैं कि 17वीं अमेंडमेंट जो आपने करी, आपने 44 एक्ट फिर से राइट टू प्रॉपर्टी, जैसे आपने फर्स्ट अमेंडमेंट में हमारे साथ बदतमीजी करी थी, फिर उठा के उन्हें नाइन शेड्यूल में डाल दिया। एक बात बताइए भाई साहब, फिर अगर जब आपने नाइन शेड्यूल में डाल दिया तो मैं हाई कोर्ट को तो नहीं अप्रोच कर सकता। तो इन इफेक्ट आर्टिकल 226 जो है, जो कि चैप्टर पाँच ऑफ पार्ट छः के अंदर है, आपने एक तरह से तो उसको छेड़ा है ना। जब आपने उसको छेड़ा है तो सत्रहवीं अमेंडमेंट में आपने ये one half of the states की रेटिफिकेशन कहाँ करी? करी ही नहीं। आप तो ये सिंपल ऊपर वाला उठाया आपने, सिंपल मेजोरिटी, स्पेशल मेजोरिटी, और राम राम कर दिया आपने। तो कह भाई साहब बहुत अच्छी बात की है। तो ये आर्ग्यूमेंट, ये एक आर्ग्यूमेंट है जो सुप्रीम कोर्ट के पास रखा गया कि भाई साहब ऐसा है, आपने ये, आपने कहा था कि स्टेट्स रजामंदी देंगे, आपने खुद ही आर्टिकल 226 छेड़ा है, जो कि आपने ही आपकी किताब में लिखा हुआ है चैप्टर पाँच और पार्ट छः, अगर आपने इसकी कोई अमेंडमेंट करी तो यहाँ पे by less than one half या one half of the state से ऊपर रेटिफिकेशन चाहिए, वो तो इन्होंने करी नहीं सत्रहवीं अमेंडमेंट पास करते हुए, तो ये अमेंडमेंट आप खारिज करिए, इसको आप अल्ट्रा वायरीज डिक्लेयर करिए। तो ये आर्ग्यूमेंट था कि अरे ये तो गलत बात है ना। जैसे कि शंकरी प्रसाद में भी एक सिंपल सा यही वाला आर्ग्यूमेंट था, सिंपल तो नहीं खैर दूसरे एस्पेक्ट में था क्योंकि, लेकिन खैर छोड़िए शंकरी प्रसाद में दोबारा दोबारा नहीं जाएंगे क्योंकि शंकरी प्रसाद हम ऑलरेडी इन डेप्थ डिस्कस कर चुके हैं। तो अब शंकरी प्रसाद के अंदर तो ये डिक्लेयर डिक्लेरेशन ऑलरेडी जजमेंट आ चुकी थी कि पार्ट थ्री कैन बी अमेंडेड। तो कोर्ट कहता है जी, court disagreed with this argument. Court ने कहा भाई साहब नहीं, मैं नहीं मानता कि यहाँ 226 को कुछ छेड़ा जा रहा है, 226 को कैसे छेड़ा जा रहा है, 226 तो वहीं का वहीं है, 226 में आप हाई कोर्ट के पास जाइए, हाई कोर्ट अपने आप देख लेगा। हमने कब हाई कोर्ट की पावर ज़्यादातर मना करी, कह रहा नहीं नहीं चलो छोड़ो राम राम कोई बात नहीं, ये आर्ग्यूमेंट बेसिकली दाल नहीं गली यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में। अब क्या हुआ, तो वकील साहब पहले से प्रिपेयर थे कि शायद ये दाल नहीं गलेगी क्योंकि ये सिमिलर दाल नहीं गली थी शंकरी प्रसाद में। शंकरी प्रसाद में ऑलरेडी डिसीजन आ चुका था, लेकिन उन्होंने फिर भी ट्राई करा एक दूसरे अप्रोच से, लेकिन वहां पे भी इनको डेड एंड मिला, रास्ता बंद मिला। अब ये कहते हैं कि भाई साहब एक काम करो, आपने कहा था seven schedule, seven schedule federal structure है, बिल्कुल है, तो यूनियन लिस्ट अलग है, स्टेट लिस्ट अलग है, कॉन्करेंट लिस्ट अलग है, जो कि हमने G O I act, government of India act 1935 से उठाई थी ये तीनों लिस्टें, और इसी के ऊपर हमारा पूरा फेडरल स्ट्रक्चर टिका हुआ है। Remember we talking about schedule seven part seven तो एग्जिस्ट ही नहीं करता कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है जी। ये सारी कहानियां आपकी आर्टिकल 245, 246 वगैरह की कहानियां हैं। तो वहां पे कहते हैं कि भैया स्टेट लिस्ट में एंट्री नंबर टू देखो, लैंड, लैंड तो स्टेट लिस्ट की बात है, आपने यूनियन ने इस पे कानून बना कैसे दिया, यूनियन इस पे छेड़खानी कैसे कर रही है? आप कह रहे हो कि भैया स्टेट लिस्ट पे तो यूनियन कानून बना ही नहीं सकता एक्सेप्ट इन फोर सर्कमस्टांसेस। वो फोर सर्कमस्टांसेस क्या है वो किसी और दिन की बात है, वो सारी आपकी 245 से लेके आई थिंक 256, 254, 256 तक की कहानी है, वहां पे दे रखी। तो कह रहे भैया ये तो वो चार कंडीशन तो ऐसी कोई मीट भी नहीं हुई, आपने स्टेट लिस्ट में कोई एक एंट्री है, आपने उसको छेड़ा कैसे?
तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया ऐसा है, सुनो, इसमें तुम यूज करो pith and substance, doctrine of pith and pith क्या है? बोन मैरो के नीचे भी कोई जो चीज होती है वो पिथ है। वो कहता है चलो इसको थोड़ा बारीकी से देखते हैं, इसकी ऊपर की हड्डी मेकअप वगैरह हटाओ, नीचे का इसमें मामला देखते हैं कि भाई साहब है क्या ये वाकई में लैंड के ऊपर कानून है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा यहाँ पे जरा हम, मैं जरा जजमेंट से मैंने कोटेशन करी हुई है, मैं आपको दो लाइनें पढ़ के सुनाता हूँ। In dealing with this argument again the pith and substance test is relevant. Great. What the impugned act, that is 17 Constitutional Amendment Act, purports to do is not to make any land legislation but to protect and validate the legislative measures in respect of agrarian reforms passed by the different state legislatures. वगैरह लैंड के साथ तो हमने छेड़खानी करी नहीं, हम तो एक्चुअली जो लैंड के ऊपर जो एक्ट जो स्टेट्स ने पास करी हुई है उसको बचा रहे हैं ना नाइन शेड्यूल से, पार्लियामेंट वाले यही कर रहे हैं, तो लैंड के साथ तो कुछ ही नहीं। तो पिथ एंड सब्सटेंस का वो कह रहा है मैं हड्डी के नीचे जाके देख रहा हूँ कि ये कानून जो इन्होंने करा है ये लैंड का नहीं है, ये तो लैंड के ऊपर तो स्टेट लेजिस्लेचर ने ही कानून पास करा है, ये तो उसको बचा रहे हैं। कह रहे हैं, वाह वाह क्या स्पिन मारी नहीं। तो यहाँ पे पिथ एंड सब्सटेंस से इन्होंने कहा भाई साहब आपका ये आर्ग्यूमेंट भी है। वकील साहब और तैयारी करके आए थे, वकील साहब ने कहा अच्छा क्या पता ये भी ना माने। कहते हैं वकील साहब मैंने मेन आर्ग्यूमेंट्स हटाए हुए, आर्ग्यूमेंट्स तो बहुत सारे थे, मैंने मेन आर्ग्यूमेंट्स के बारे में जो हमारे एग्जाम्स के लिए रेलेवेंट है, क्योंकि इससे ज़्यादा हमने पढ़ के करना भी क्या। तो how can you limit the citizens right to challenge an act, fundamental right. तो जज साहब कहते हैं शंकरी प्रसाद पढ़ ले, थर्टीन क्लॉज टू में जो लॉ था that does not include a constitutional amendment, so therefore we can take away your fundamental rights, so we can. अब यहाँ पे, यहाँ पे शंकरी प्रसाद ने कहा था कि even though it is difficult, but ऐसा कोई क्लियर कहीं नहीं लिखा हुआ कॉन्स्टिट्यूशन में कि fundamental rights can not be amended या can not be taken away, they can be taken away. तो मेन जो जजमेंट थी उसमें ये कह दिया गया, अभी डिसेंट पे आ रहे हैं जस्ट हिदायतुल्लाह, वो वाला डिसेंट सुन के जरूर जाइएगा। अगर आपने यहाँ तक लेक्चर देखा तो आप सीरियस हैं अपनी पढ़ाई के बारे में, मुबारक हो, आपको पढ़ाई हुई है। थर्टीन क्लॉज टू में शंकरी प्रसाद ने कहा था कि लॉ जो शब्द है थर्टीन क्लॉज टू वाला, it does not include a constitutional amendment. Great. तो fundamental rights are not absolute, जैसा कि आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस भी देख लीजिए, आर्टिकल 19 क्लॉज 1 ए टू जी में टू टू सिक्स पे रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है, तो आपके पास तो ये वाला ही फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है, यही क्वालिफाइड है बाय रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस। तो आप किन फंडामेंटल राइट्स के बारे में बात करें कि आप फंडामेंटल राइट्स हमसे ले नहीं सकते। यहाँ पे जस्टिस हिदायतुल्लाह आ गए और ये सारे हमारे सुप्रीम कोर्ट के जो जितने भी आप क्लासिक लैंडमार्क जज या कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ केस, ये जड़ है मेरे ओपिनियन में सारी। अगर आपने गुत्थी समझनी हो कि उस टाइम पे क्या हुआ था, ये हमारे जस्टिस हिदायतुल्ला जी, जिनकी किताब का नाम है my own Boswell also, I think he also acted as the president, he was the chief justice who acted as the president, and, and I think at one point in time he was also the youngest judge in Supreme Court, was a, would have been a brilliant scholarly person. इन्होंने कहा कि I agree but I don't, uh, agree. वो कह रहे हैं कह रहे जी ऐसे सर खुजा, कहते नहीं यार मैं देखो मैं अग्री कर रहा हूँ, आपने सेवनटीन अमेंडमेंट वैलिड कर दी, इनका आर्ग्यूमेंट बाहर फेंक दिया, वो सब बात अच्छी है, लेकिन एक बात मेरे गले के नीचे नहीं उतर रही। वो कह रहे जी कौन सी नहीं उतर रही आपको हिदायतुल्ला साहब? वो कह रहे यार ये वो शंकरी प्रसाद वाली में जो हमने कहा है ना थर्टीन क्लॉज टू में जो शब्द जो लॉ दे रखा है, it does not include a constitutional amendment, शायद it may include a constitutional amendment, it can include a constitutional amendment. कहते हैं मेरा ओपिनियन है, इसके बारे में बाद में चर्चा करेंगे, करनी चाहिए हमें कि क्या पता शंकरी प्रसाद में हमने ये उल्टा बोल दिया हो। क्योंकि वो कहते हैं जी, वो कहते हैं जी अगर एक बात बताओ, क्या मतलब फंडामेंटल राइट इतने ही हल्के इतने ही सस्ते हैं कि चलो चलो अमेंड करो, फिर डाले क्यों थे इन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वालों ने, इतनी जो इन्होंने मेहनत करी, पूरा पार्ट थ्री डाला, आर्टिकल थर्टीन भी डाला, बताया कि किसी कानून से फंडामेंटल राइट्स नहीं छेड़े जा सकते। अब आप कह रहे हैं हाँ नहीं नहीं किसी कानून से तो नहीं, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से तो पक्का छेड़ देंगे। तो मतलब क्या इतना ही, मतलब इतना ही आपका यहाँ पे, अ, ये इतने ही हल्के थे या इतने ही इनकी, इनका महत्व इतना ही कम था। तो यहाँ से सारी कहानी, ये वाला जो डिसेंट आया था, इस पे बाकी जजों के भी लाइट बल्ब ऑन हुए होंगे। इसके बाद जब गोलकनाथ पे डिस्कशन करेंगे तो वो यहीं से डिसेंट, यहीं इसी डिसेंट से पैदा हुआ केस लॉ, और गोलकनाथ की फिर रिफाइनमेंट केशवानंद भारती में हुई थी। तो शंकरी प्रसाद सिंह, एक और एमसी बात है, Shankari Prasad Singh was challenged in Sajjan Singh, was challenged in first amendment was challenged in Shankari Prasad, seventeenth amendment was challenged in Sajjan Singh, ठीक है जी। तो वो कहता है प्लीज यार ये थोड़ा विचार कर लो, सेवनटीन अमेंडमेंट चलो मैंने मान ली कि चलो जैसा अभी चीफ जस्टिस साहब ने बोला कि कोई बात नहीं जी, जैसा जो भी है ठीक है ओके है, बट ये थोड़ा सा हमें ज़रा दोबारा चर्चा करनी पड़ेगी इस पर। तो वो कहता है अच्छा एक और है, उन्होंने बड़ा अच्छा आर्ग्यूमेंट दिया था, आर्ग्यूमेंट तो उन्होंने बहुत सारे दिए थे, लेकिन मैंने फिर अगेन द रेलेवेंट बिट्स उठा लिए कि प्रियम्बल में ज़रा सोच के देखो, प्रियम्बल का हमारे पास यहाँ पे पड़ा हुआ है, ये हमारी, अ, यंगर सिस्टर ने बनाया था, इस टाइम फैकल्टी ऑफ लॉ में पढ़ाई कर रही है। वो कह रहे जी ये आपने जो अच्छे अच्छे शब्द जो दे रखे थे, अगर होपफुली अगर आपको दिख रहा हो तो, कि justice, uh, social, economic and political आपने बोला था, यहाँ पे जो बाकी सारी जो चीज़ें जो अच्छी अच्छी जो आपने ये बोली हैं, और रे बेरुबारी यूनियन में आपने ये कह दिया that this is not a part of the constitution. वो कह रहे हैं जी अगर जस्टिस, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल हम आर्टिकल थर्टी टू की पावर अगर हटा दें, सब कुछ ऐसे तो सब कुछ अमेंड कर देंगे, तो इन सब शब्दों का महत्व क्या है, इस प्रियम्बल का महत्व क्या है? प्रियम्बल तो एपिटोम है कॉन्स्टिट्यूशन का।
In Re Berubari Union the reference में ये कह दिया गया था preamble is not a part of the constitution. Kesavananda Bharati में इवेंचुअली बाद में, खैर अभी हम 1964 में हैं, केशवानंद भारती में 73 में कह दिया preamble is a part of the constitution, वो भी इस डिसेंट से लिंक्ड। तो इन्होंने कहा जरा सोच के देखो कि प्रियम्बल में फिर ये can be may be a part of the constitution भी हो सकता है, और थोड़ा ये भी सोचो कि ये इतने सुंदर सुंदर शब्द बड़े हमने बड़े तो शब्द तो सुनो यहाँ पे इकट्ठे कर लिए हैं, लेकिन अगर हम फंडामेंटल राइट से ही उड़ा सकते हैं इतनी आसानी से जितनी आसानी से आप लोग कह रहे हैं, तो इन शब्दों का क्या महत्व है? जी बहुत अच्छी बात है। अब, अब ये कहानी अब हम कंटिन्यू करें तो सज्जन सिंह में सेवनटीन अमेंडमेंट तो कह दिया ओके ओके सब ओके, नाइन शेड्यूल तो हमने ओके करा ही दिया था शंकरी प्रसाद में। ये जो डिसेंट से मैं अब अगली कहानी आगे वाले केस में शुरू करूंगा। खैर इससे पहले बीच में एक केस और है, एक, एक ही गोपालन वाला है, वो भी डिस्कस करेंगे। सारी लैंडमार्क जजमेंट्स धीरे धीरे करके डिस्कस आउट करेंगे। होपफुली सज्जन सिंह समझ में आ गया, सेवनटीन अमेंडमेंट ओके कर दी गई, लेकिन ये जो इन्होंने ये जो लाइट बल्ब ऑन करा है इससे काम आगे चलेगा अब। और इसके बाद फिर हम गोलकनाथ पे जाएंगे, गोलकनाथ से केशवानंद भारती में जाएंगे, और बाकी सारी जो नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज़ में जो बहुत बड़ा भूचाल आ रखा था, क्योंकि तभी तब आज़ाद हुए थे, गरीबी इतनी थी, इंदिरा गांधी की सरकार आ गई थी, सुप्रीम कोर्ट भी, कॉन्स्टिट्यूशन भी नई नई किताब बनाई गई थी, तो इसकी इंटरप्रिटेशन पे सारी लड़ाई है। एक बार ये कहानी समझ में आ जाएगी, सब कुछ आ जाएगा। शंकरी प्रसाद वाला लेक्चर, आई रिपीट, वहीं से कहानी शुरू हुई है, वहाँ देख के फिर सज्जन सिंह, फिर आगे अपनी सीक्वेंस में हम चलते रहेंगे। Alright, hopefully this has been of help to you. I wish you all the very best in your exam preparation. Take care, bye.